आप अस्वस्थ थे और इसी बीच में एक बहुत बड़ा मामला गरमाया था, नेशनल न्यूज़ तक लगातार चल रहा था, मीडिया पूरा कवरेज कर रही थी। धीरज साहू का मामला था, जो कांग्रेस के राज्यसभा सांसद थे। इतना पैसा 350 करोड़, पर आज तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुआ, कुछ नहीं दिखाई दिया।
धीरज साहू, देखिए सबसे पहले उनके जैसे इस देश में 790 सांसद हैं, 543 प्लस 2 यानी 545 सांसद लोकसभा के, 233 प्लस 12 यानी 245 राज्यसभा के, यानी कुल मिलाकर 790। चलिए हमने उनमें से 90 को हम प्रणाम, हमको मान, मेरा दिल कहता है कि 90 लोग ईमानदार होंगे, 90 लोग ईमानदार होंगे। चलिए उन 90 को हम माइनस करते हैं, अब बच गए 700 सांसद। ये बहुत गंभीर विषय में बात कर रहा हूँ क्योंकि देश की सारी समस्याओं का समाधान इस विषय पर है। 700, धीरज साहू के पास कितना पैसा मिला?
350 करोड़, 500 करोड़।
350 करोड़, 500 तक गए। चलिए
मशीन अभी भी गिन नहीं पा रही है कितना है।
सपोज देखिए, सपोज मान के चलिए कि हम लोग 500 पकड़ा गया, यानी अनुमान उसके उनके पास 1000 करोड़ होगा, जबकि धीरज साहू एक सामान्य सांसद हैं ना, हाँ सामान्य ही कहेंगे।
राज्यसभा सांसद।
790 में एक सांसद भी होता है जैसे विधायक 81 गो है, लेकिन 10-12 को VIP है, थोड़ा सा बाहुबल, धनबल, माने क्रेज, तो एक सामान्य सांसद हैं,
इन्हें राज्य भर में पहले कोई नहीं जानता था, पैसे के बदौलत से संपत्ति से जानते हैं।
कोई जानता तक नहीं था। बिल्कुल बिल्कुल। तो एक सामान्य सांसद जिनको कल तक कोई जानता नहीं था, उस शख्स के पास अनुमान 1000 करोड़ है। तो मान के चलते हैं कि हम सामान्य सांसद उन 700 में मान के चलते हैं कि आधे से ज़्यादा को सामान्य रखते हैं, यानी 700 में 400 को हम सामान्य सांसद मानते हैं। 400 गुना 1000 करोड़ कितना हो गया?
4000 करोड़, 40,000।
ठीक से एक बार काउंटिंग कर लीजिए आप लोग भी।
फिर से आप क्या बोले?
4 लाख, 4 लाख, 3 और 2 4 लाख करोड़,
400 गुना 1000,
1000 करोड़ एक बंदे के पास है, तो 400 के पास कितना होगा? यानी आप
4 लाख करोड़।
4 लाख करोड़।
सोच के देखिए कितना धनराशि हुआ।
4 लाख करोड़,
क्योंकि 400 मैं सामान्य सांसद गिन रहा हूं, अब मैं बात करता हूं बाकी 300, उनमें से लगभग 50 के आसपास केंद्रीय मंत्री हैं, 50 के आसपास केंद्रीय मंत्री हैं। मैं ईमानदारी से अगर कहूं तो उनके पास, इनके पास कितना था? 100 करोड़ ना, सॉरी 1000 करोड़ ना, उनके पास नहीं करने से भी 10,000 करोड़ होगा। 50 केंद्रीय मंत्री, फिर उसको गुना कीजिए 10,000 करोड़ से, वो राशि कहाँ तक जाएगी। अब उन 50 को माइनस करते हैं, हमारे पास अभी भी बचे हुए हैं 250 सांसद। उन 250 को हम अनुमान मानते हैं 10,000, सॉरी 10,000 के इनको जोड़ें, अब उनको हम मानते हैं 1000 और 10,000 के बीच 5,000 में लाते हैं, यानी उस 250 सांसद को फिर 5,000 से गुना कीजिए, क्या परिस्थितियां होंगी, कितना धनराशि जमा है। अच्छा एक बात बताइए, जब हम बोलते हैं कि किसी लड़का को एक छोटा सा उदाहरण देते हैं, चाहे हम दिनेश सर को बोलेंगे सर अच्छा से रहिए ना, अच्छा से थोड़ा अच्छा दिखिए ना, इसका मतलब क्या है? ये अच्छा पहनेंगे तभी ना अच्छा रहेंगे, अच्छा खाएंगे।
तो अच्छा कहाँ से आएगा? पैसा से। अच्छा पहनेंगे यानी जूता अच्छा होना चाहिए, अच्छा खाने बोलेंगे यानी भोजन अच्छा होना चाहिए, वो कहाँ से आएगा? पैसा से। यानी सारा चीज़ है आर्थिक स्थिति से। इसलिए देश को इस विषय पर सोचना होगा। यानी एक सांसद के पास अगर 1000 करोड़ है तो बाकी 790 सांसद, उनमें 90 को माइनस करके जो 700 बचेंगे उनके पास कितना पैसा है।
तो कहाँ राज्य गरीब है? राज्य तो अमीर ही है।
राज्य भी गरीब नहीं है और ना ही देश गरीब है। मुट्ठी भर लोगों के हाथों में देश की संपत्ति है, इसलिए आज ये देश की दशा है। भगत सिंह ने एक कथन कहा था, मैं इसको पुनः कोट करूंगा कि कोई भी इंसान इतना अमीर नहीं होना चाहिए कि दूसरे इंसान को खरीद ले, और कोई इंसान इतना भी गरीब नहीं होना चाहिए कि उसे अपने आप को बेचना पड़े। ये माहौल देश में बन चुका है,
ये तो आप पुराने भाषणों में भी तो देते हैं।
ये माहौल देश में बन चुका है कि कुछ लोग किसी को खरीद लेते हैं, खरीद लेते हैं मतलब अपने घर में लाकर पशुओं की तरह खटाते हैं, उसको साफ करवाते हैं, जो भी करते हैं काम, जो एक जानवर की तरह से काम लेते हैं वो, यानी एक इंसान दूसरे इंसान को खरीद चुका है और वो जब भी अपने आप को बेच चुका है, रीजन क्या था? पैसा। और वो पैसा कहाँ है? हमारे सांसदों के पास। एक लॉजिकली बात देखिए, झारखंड की अगर हम बात करें तो I think Jharkhand में शायद 2001 के आसपास सर, अगर आप लोग गूगल कीजिएगा तो हमको लगता है 19,800 के आसपास विधायक लोग का वेतन था, 19,800। अगर आप 2010 के आसपास चले आइएगा तो वो वेतन चला गया था 49,000 समथिंग, यानी 50,000। आज वो वेतन लगभग 2,72,000 के आसपास है। अच्छा एक बात बताइए, आप लोग जितने लोग बैठे हैं, ऐसा नहीं है कि आपके घर में या आपके रिश्ते नाते में कोई सरकारी जॉब नहीं करता होगा, करता होगा। क्या कोई बंदा ऐसा है जिसका वेतन में इतना इजाफा हुआ होगा?
नहीं।
यानी देश को दीमक की तरह कोई चाट रहा है तो ये राजनीति चाट रही है। अब चलिए, अगर आप सवाल हमसे करेंगे
अच्छा, आप ये बोल दिए राजनीति चाट रही है, तो आप भी तो राजनीति में आना चाह रहे हैं।
तो इसी परिस्थिति को बदल के आना चाहते हैं। आज हम लोग क्यों गांव-गांव तक गए, हमारे पास कुछ भी नहीं, क्यों गांव-गांव तक गए? हम लोग विचारधारा है, हम लोग विचारधारा इसीलिए बने कि इस पैटर्न को हम लोग फॉलो नहीं करने देंगे। ये जो पॉलिटिक्स चल रही है, और हम चाहेंगे जितने भी विधायक सांसद हैं हमारे, अगर वो लोग अपने 70% पैसा को दान दे देते हैं तभी वो ये बात कह सकते हैं कि हम देश का विकास कर सकते हैं, हम देश का भला कर सकते हैं। नहीं तो उनके पास, अभी तो हमने सांसदों का पैसा गिनाया है, विधायकों का गिनाएंगे और उस पैसे का जब बजट तैयार करेंगे और उसको अगर प्रत्येक जिला वाइज जो हमारे 700 के आसपास जिले हैं उस जिले में बंटवारा करेंगे, हमारे पास जो प्रखंड है, हमारे पास जो 7 लाख गांव है उनमें जब बंटवारा करेंगे तो एक बहुत बड़ी राशि सामने आएगी। देखिए, एक सबसे बात क्लियर जान लीजिए, विकसित होना का मतलब, उन्नति होना का मतलब आर्थिक से है। आर्थिक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है आर्थिक, इकोनॉमी। इकोनॉमी यानी साफ शब्दों में पैसा। वो पैसा गलत तरीके से ये इन लोगों के पास है। और चूंकि धीरज साहू को आपने इसलिए देखा कि वो बंदा कांग्रेस का था, धीरज साहू देखिए, जो गलत है सो गलत है, ठीक है, हम भी चाहेंगे कि धीरज साहू जैसे जितने भी लोग हैं सामने आए, लेकिन वो बंदा इसीलिए पकड़ा गया क्योंकि वो कांग्रेस का है। क्या बीजेपी के वालों के पास नहीं है? उससे 2 गुना 3 गुना 4 गुना है, लेकिन चूंकि सरकार में बैठे हैं और यही हमारी देश के माहौल बना है, लोग अपने पक्ष के बुरे लोगों को भी अच्छा मानते हैं।
ईडी नहीं जाती बीजेपी के?
नहीं, बीजेपी के पास नहीं जाती है। यदि आप बाय the way ED आपके घर आ रही है तो बस इतने बोलिए कि हमको 24 घंटा का मोहलत दीजिए, हम कल ही बीजेपी कार्यालय में आवेदन दे दिए सदस्यता के लिए, वो ईडी आपके घर नहीं आएगी।
दादा एक छोटा सा सवाल है, कुछ मुस्लिम समुदाय के लोगों को मैंने बाइट लिया था तो, और कमेंट्स बॉक्स में भी मेरे आते हैं जिस तरह से आप और रिजवान क्रांतिकारी साथ में मिलकर आंदोलन किए थे, तो लोग जानना चाहते हैं कि रिजवान क्रांतिकारी जेबीकेएसएस में कब आ रहे हैं।
हाथ का बढ़ा रहा है।
कुछ मुस्लिम समुदाय के लोगों ने मुझसे
देखिए, सबसे पहला बात है, ये आप भी जानते हैं, जब ये आंदोलन स्टार्टिंग हुआ था तो लोगों ने एक जाति का आंदोलन इसे करार दिया। हालांकि एक जाति का आंदोलन नहीं था, लेकिन संख्या एक जाति की ज़्यादा थी, स्वाभाविक ही ज़्यादा रहेगी क्योंकि धनबाद बोकारो उस जाति की बहुलता है। तब हमने प्रयास किया, रिजवान साहब को हम साथ लेकर आए। उसके बाद पता नहीं उनके मन में, चूँकि मैंने भी देखा 2 सालों के दरमियान मेरे बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जिन पर राजनीतिक दलों ने कुछ दबाव बनाया, कुछ लोगों को प्रलोभन दिया और हमसे दूर करने का प्रयास किया। तो पता नहीं उनके साथ किसने क्या किया, ये हमको अभी तक आइडिया नहीं, लेकिन हमें
हाँ, रिजवान जी अभी भी आपका नाम लेते हैं,
हाँ अभी भी ना
अच्छे इंसान हैं, नाम क्यों नहीं लेंगे।
तो साथ आने की सबको चाह रहे हैं मुस्लिम। आपका सुनने में आ रहा है 21 तारीख को या 23 तारीख को सभा है, जो मुस्लिम ही समाज आपकी
नहीं नहीं, देखिए आप, हम लोग,
हाँ 21 जनवरी को
बहुत बड़ी प्रवासी मजदूर रख रहे हैं 21 जनवरी को, जो पीर टांड में।
हाँ तो बिल्कुल हम लोग चाहेंगे कि हमारे मित्र भी हैं, अगर साथ आएंगे तो हम लोग और बेहतर स्थिति में होंगे। तो लेकिन चूंकि उनकी भी अपनी इच्छा है, इसी राज्य में जेएमएम पार्टी है, इसी राज्य में आजसू पार्टी है, इसी राज्य में बीजेपी है, इसी राज्य में कांग्रेस है, तो हम बाध्य तो नहीं करेंगे कि वो जेबीकेएस के साथ ही आएंगे, क्योंकि अब हम राजनीतिक दल बन चुके हैं। हमारे मित्र हैं, उनके साथ हमारी मित्रता सदैव कायम रहेगी, हमारे बड़े भाई स्वरूप है। लेकिन चूंकि अब हम लोग राजनीतिक विषय में हैं, अब हमारे हो सके उनको ये लगता है कि हम लोग नए लोग हैं, इसलिए पता नहीं हम लोग सफलता मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ये तो खैर वो जानते हैं, उनका अपना विचार है। लेकिन हमारी ओर से द्वार खुला है उनके लिए, जब आएंगे स्वागत है।
लगातार वो बोल रहे हैं कि अपने कौम को हम लगातार जगा रहे हैं और
वो भी तो बोल रहे हैं कि
हाँ।
जेबीकेएसएस में जोड़ने का प्रयास करेंगे।
नहीं, बिल्कुल उनका स्वागत है, वो हमारे बड़े भाई हैं।
अच्छा, अंतिम सवाल, आपके समर्थक आपके जन्मदिन सामने आ रहे हैं, आपके चाहने वाले लोग सबको अपने बीच में आपका जन्मदिन मनाना चाहते हैं। बहुत सारे कमेंट्स में आते हैं कि जयराम दा के जन्मदिन के पास अपने पास बुलाना चाहते हैं, एक साथ मिलकर जन्मदिन मनाना चाहते हैं। तमाम लोग आपको संपर्क साध रहे हैं, लेकिन पता नहीं आपकी तबीयत खराब है या फिर मोबाइल में आप इतने बिजी शेड्यूल में रहते हैं, संपर्क भी साध रहे हैं, तो सबको आपसे चाह रहे हैं कि अपना जगह बुलाएं और आपके साथ जन्मदिन मनाएं।
तो सबसे पहले हमारे जितने भी मित्र हैं, जो उनका हम तहे दिल से आभार प्रकट करते हैं, शुक्रगुजार हैं उनका कि इतना प्यार इस जीवन में, इस छोटी सी आयु में शायद किसी को मिला होगा, उसके लिए धन्यवाद। लेकिन चूंकि हम लोग एक क्रांति की मिसाल बन चुके हैं, और क्रांति का मतलब होता है कि क्रांतिकारी कभी खुशियों के लिए अपने आप को प्रेरित नहीं करते हैं। अगर एक आंदोलन में सफलता मिलती है, अगर एक जीत मिलती है तो हम लोग दूसरी क्रांति की तैयारी करते हैं। तो इसीलिए हम लोग क्रांतिकारी हैं। हम लोग के जीवन में विशेष कोई खुशियाँ का महत्व नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे जो मित्र हैं छोटी छोटी खुशियाँ लेकर आते हैं, उनसे हम लोग उनके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं हमारी ओर से। लेकिन हमारा
आपकी 3 बैनर पोस्टर रिलीज हो गई है आपके जन्मदिन को लेकर, कुछ मिलन समारोह,
चलिए उसके लिए उनका बहुत बहुत धन्यवाद देंगे।
एक जो है आपके चाहने वाले जो फोटो टांग के नहीं घूमते रहते, जो मुंबई भी गए थे
अजय
हाँ हाँ,
अजय, वो बड़े ही धूमधाम से 27 तारीख को
फैन वो अपने घर से
अपने
बर्थडे मना
आपके अपने
गांव वालों को खिलाना पिलाना सब चीज़ रहेगा जन्मदिन के मौके पर।
रहे हैं आपके, अपने गांव वालों नेता भी दिए हैं।
अच्छा
और आपसे संपर्क भी साध रहे हैं तो वो बोले कि नहीं जयराम दास को तकलीफ नहीं देना चाहते हैं, खुद बिजी रहते हैं, इसलिए उनको।
नहीं हो सके हमारे जन्मदिन के दिन हम लोग कोई क्रांति में भाग लेते हुए मिल जाएंगे, तो इसीलिए हमारे वजह से अगर खुशियाँ कहीं आती हैं तो हम लोग पीछे क्यों हटें।
दादा एक और सवाल है, सूरज सिंह बेसरा लगभग 2 चैनलों में बाइट दे चुके हैं, तो वो कह रहे हैं, पर आपके तरफ से अभी तक कोई इस पर नहीं,
देखिए हम अस्वस्थ हैं और हम तक कोई सूचना नहीं है और फिलहाल इस पर हमें हमारे संज्ञान में ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन हो सके गुरुजी अगर कुछ अपनी मंत्रणा करते हैं तो हो सकता है, लेकिन उस पर हम तक कोई जानकारी नहीं है।
क्या अभी तक उस पर आप तक कोई संपर्क नहीं हुआ है?
नहीं, हम तक कोई संपर्क नहीं, और हमको लगता है उस समय हम लोग गिरिडीह लोकसभा के कार्यक्रम में व्यस्त रहेंगे, तो शायद बाकी उन लोग जो भी अपना मंत्रणा करें, हम लोग भविष्य में कभी बैठेंगे तो चर्चा कर लेंगे।
उनका कहना है कि कोयलांचल से tiger jairam जी लगातार झारखंड के परिदृश्य को बदलने के लिए लगातार कोशिश कर रहे हैं, कोल्हान से हम कोशिश कर रहे हैं और संताल परगना से लॉबिन हम कर रहे हैं।
देखिए हम तो हमने बार बार कहा और फिर से वही बात को दोहराएंगे, वो हमारे आदरणीय हैं, हमारे वंदनीय हैं, वे संरक्षक के तौर पर हमारे साथ आए, उनका स्वागत है।
तीनों को मिलाने का कोशिश।